मैंने चिकन ले ली है अभी मैं इसको मैरिनेट करने वाली हूँ मैं अभी जींजर गार्लिक पेष्ट करूंगी और उसके साथ मैंने चीली भी डाल दिया है तो यह तीनों को एक साथ मैं मिक्स करूंगी अभी मैंने जो जींजर गार्लिक और चिली का पेष्ट बनाई थी उसे मैं चिकन में मैरिनेट करने वाली हूँ और दाली हूँ देही टर्मरिक थोड़ा साल्ट और कोरियंडर पाउडर अभी मैं इसको अच्छी तारा मैरिनेट करके दो घंटे के लिए फ्रिज में डालने वाली हो मैंने यह सब कुछ काटके रख दी हूं यह पोटेटो यह ओनियन जो मैंने छुड़-छुड़े काटके रख दी यह चिली आप चाहे तो कम यूज़ कर सकते हैं चिली और यह टमेटो और यह है जिंजर गार्लिक पेस्ट अभी मैं यह सब को लेके बनाऊंगे मैंने तील गरम कर ली है अब मैं सब पोटेटो को फ्राइ करूंगी पर बाद के बाद मैं चिकन का मथाला तयार करूंगी तील मैं मैं पहले इलाइची दो बेली और जिंजर गार्लिक पेस्ट डालके मैं इसको अच्छे से फ्राइड बढ़ रही हूं इसमें मैं थोड़ा सा चिली भी छोड़े चोड़े काटके रखी हूं चिली और ओनियन मैंने डाल दिया है अभी मैं इसको अच्छे से फ्राइड करेंगी अभी मैं टमेटो चिकन भी डाल दिये हूं हल्दी नमक जीरा पाउडर और धनिया पाउडर भी मिक्स कर रही हूं इसके बाद मैं अच्छे से इसको भूनेंगी चिकन को अच्छी तरह से भूनना है जब तक इसका अच्छे तरह यह साय ना हो जाए अभी मैं चिकन में आलू डाल दिये हूं इसके बाद मैं आलू को अच्छे तरह चिकन के साथ भूनूंगी ताकि आलू में मसाला आ जाए अभी मैंने चिकन में पानी डाल दी हूं इसके बाद चिकन को बॉयल होने के लिए छोड़ दीजिए चिकन और आलू अच्छी तरह बॉयल होने के बाद इसको सर्फ कीजिए राइस या भी रोडी के साथ मेरी चिकन करी बन गई है अभी मैं इसको राइस के साथ सर्फ करूंगी आप लोग भी कीजिए और मेरी ये वीडियो कैसा लगा आप लोग प्लीज मुझे कमेंट करके बताईए और मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरी ये चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए प्लीज सम्सेरब का लगा कीजिए